हेलो बच्चों, आप सभी का दीक्षांत एडुटेक में स्वागत है। मैं दीपा सिंह, कक्षा एलकेजी की शिक्षिका। आज मैं आप सभी के सामने कक्षा एलकेजी का हिंदी कविता लेके प्रस्तुत हुई हूँ और कविता का नाम है आलू बोला। ठीक है, अब हम कविता पढ़ने जा रहे हैं। आलू बोला मुझको खा लो, मैं तुमको मोटा कर दूंगा। पालक बोली मुझको खा लो, मैं तुमको ताकत दे दूंगी। गाजर भिंडी बैगन बोले, गोभी मटर टमाटर बोले, अगर हमें भी खाओगे जल्दी बड़े हो जाओगे। कविता फिर से एक बार पढ़ेंगे बच्चों। आलू बोला मुझको खा लो, मैं तुमको मोटा कर दूंगा। पालक बोली मुझको खा लो, मैं तुमको ताकत दे दूंगी। गाजर भिंडी बैगन बोले, गोभी मटर टमाटर बोले, अगर हमें भी खाओगे जल्दी बड़े हो जाओगे। ठीक है, अब हम कविता का अर्थ समझेंगे। हर बहुत सारी सब्जियां होती हैं, आलू भिंडी गाजर मटर बैगन, बहुत सारी सब्जियां होती हैं, होती है ना, सब्जियों का नाम बहुत सारा है। सब सब्जियों में अलग अलग पोषक तत्व पाए जाते हैं, अलग अलग चीज़ है उसके अंदर, किसी में विटामिन ज़्यादा, किसी में मिनरल, कैल्शियम, आयरन। ठीक है, तो हर एक किस चीज़ को खाओगे तो क्या होगा, तो अगर आप आलू ज़्यादा खाओगे तो क्या हो जाएगा, आप मोटे हो जाओगे। ठीक है, तो आलू, और अगर आप पालक खाओगे तो क्या हो जाओगे, आपके अंदर में शक्ति आएगा, इम्यूनिटी पावर बढ़ेगा, ताकत आएगा। इसी तरह हर एक सब्जी को, गाजर भिंडी बैगन गोभी मटर, हर एक सब्जी में कुछ ना कुछ पोषक तत्व है और उसको भी खाओगे तो क्या होगा, आप जल्दी बड़े हो जाओगे। मतलब सिर्फ एक सब्जी नहीं बच्चों, आप लोगों को सिर्फ आलू किसी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, किसी भिंडी नहीं, आप सबको हर एक सब्जी खाना है। हर एक सब्जी में कुछ ना कुछ अच्छा गुण है। किसी को खाओगे तो दिमाग भी बढ़ेगा और कुछ को खाओगे तो आपका हाइट इंक्रीज होगा। ठीक है, तो हर एक सब्जी में अलग अलग तत्व है। इसका मतलब हुआ कि आपको हर एक सब्जी खाना है। ठीक है, आलू को जो है उसको ये है कि अगर मुझे खा लोगे तो आप मोटे हो जाओगे। पालक बोल रहा है उसी तरह कि मुझे खाओगे तो आपको ताकत मिलेगा। इसी तरह गाजर भिंडी ये सब चीज़ भी आपको ये सब सारी सब्जियां खाना है। बैगन को भी खाना है, मटर खाना है, टमाटर खाना है। ये सब अगर सब सब्जी खाओगे तो क्या होगा, जल्दी से आपका हाइट बढ़ेगा, जल्दी से आपका दिमाग भी तेज हो जाएगा। आप अच्छा रहोगे, स्वस्थ रहोगे। अगर हमें भी खाओगे तो जल्दी बड़े हो जाओगे, तो आप बड़े भी हो जाओगे, आप स्वस्थ भी रहोगे। सिर्फ एक सब्जी खाने से काम नहीं चलेगा, आपको सब सब्जियां खानी, हरी सब्जी भी खानी है और लाल पीली जितने भी बाजार में सब्जियां आती है, खेतों में उगाए जाते हैं, सब सब्जी को खाना है। और सब सब्जी खाओगे तो आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आपका हाइट भी अच्छा बढ़ेगा, आपका दिमाग भी अच्छा चलेगा। ठीक है, फिर से कविता एक बार पढ़ेंगे। आलू बोला मुझको खा लो, मैं तुमको मोटा कर दूंगा। पालक बोली मुझको खा लो, मैं तुमको ताकत दे दूंगी। गाजर भिंडी बैगन बोले, गोभी मटर टमाटर बोले, अगर हमें भी खाओगे जल्दी बड़े हो जाओगे। धन्यवाद।